है गाईज वाटसप आई होप यॉर डूइंग वेल तो आज का जो टॉपिक है यूपी ट्रेपल सी वीडियो और लेकपाल के लिए हिंदी में बात करें तो सब्द भेद आज एक नया टॉपिक सुरू हो रहा है और सब्द भेद में तत्सम तत्वा बहुत इंपॉर्टेंट इसको ठीक है पूरे कॉर्स को चाथ 3 वीडियो में कपलीट करने वह इसको क्यूंकि इंपॉर्टेंट आपसे 2 सब्सक्राइब कर सकता था इसलिए मैं आपका ठेखा ले रहकшее 44 न का सही कराने का एक्जाम में इसलिए मैं से तीन वीडियो में complete करने जो लास्ट तीसरा वीडियो को उसमें कुछ important तत्सम तत्वा बॉक करा देंगे ठीक है उसके बाद कुछ हम बता देंगे एक लिंक मिल जाएगा वहां से अप मुझे डिरेक्ट अनकेडमी के लर्निंग पर फिर फॉलो कर सकते हैं उस पर बात करें तो करेंट में यूपी पी यूपी ट्रेपल सी रेलवे की कोर्स अवेलबल है और वीडियो की क्लासेश चल लही है और जल्दी ही उस पर अच्छे से समझेंगे एक एक चीज को अच्छे से समझेंगे ठीक क्योंकि आगे प्रॉबलम ना हो मैंने जैसा कि कहा था इस तरीके से पढ़ना है कि दूबारा हिंदी पढ़ने की जोगरत ना पढ़ने कि पहले होता था लोग अंग्रेजी की फैक्ट आप मुझसे सुन लिए किसी ने नहीं बताए होगा अंग्रेजी की बात करें तो ऐठ पर एपल से शुरू होती है और जैड़ वोगाने नाकर छोड़ती है बात करें तो आपका अल से शुरू होती प्रकार से किया गया ठीक है तो बात करें हिंदी की जैसा कि मैंने यूपी पीसी आरो ए आरो यूपी एसाई यूपी पुलीस लेकपाल वीडियो सारे एक्जाम के लिए लगबग महतपूर है जो आपको नेश्ट देने हैं ठीक है तो पहले क्लास्फिकेशन की बात कर लेता है तो चार वर्गों में बाट अगया है बाह सकते हैं दूसरा रचना कि आधार पर तीसरा प्रयोग कि आधार पर ठीक है तो सबसे इंपोर्टेंट आपका यह उतोपत्ति हम इतिहास क क्याओर पर यहीं से ज़्यादा कोशन पूशिये जाते टो यह फिर से दिख लेते हैं जो classification किया है सब दों वो चार उनक वर्गी गड़ी आधार पर ुत्पत्ति वू इतियास के आधार पर प्रयोग के आधार कर बाद कर आपक多 नोट्स बना द्लिए तो अब ही copy लेके बैठ जाए मैं बोलूँगा चीजे लिखते जाए क्योंकि यहां पर मैंने लिखा नहीं है कुछ और सब के परिभासा है मैं बोलूँगा जो आपको पड़ने लागे एकदम सब लिखते जाएगा ठीक है तो चलिए बात करते हैं उत्पत्ति वह इतिहास के आधर पर किस प्रकार से सब्दों को क्लासिफिकेशन किया जाता है तो उत्पत्ति इतिहास के आधर पर आपको पाच प्रकार से मिलेंगे पहला मिलेगा आपको तत्सम जैसा कि मैंने थमनेल पर लिखा था उसके बाद तदभाव उसके बाद संकर सब्द मिलेगा देशस जानेंगे अच्छे से समझेंगे दो दो लाइन का आप डेफिनेशन लिख लीजिएगा अपने कॉपी में ठीक है हम मैं यहां लिखा नहीं हूँ इसलिए आपको प्रॉब्लम हो सकती है तो भूल जाए बाद में तो मुझसे मत कहिएगा ठीक तो अच्छे से लिख लीजिए सबसे पहले हम देखेंगे , अफधशन, माट यूल, जे संकर, देशब, इह आपकी हो गई 5 प्रकार पर किम्हें आदर पर और वीतिहास के आदर पर ठीक है तो सबसे पहले हम देखेंगे तत्सम, तत्सम क्या होता है, तो हमको पता है कि पहले हमारी सबसे पूरानी जो भासा थी, वो कौन सी थी? संस्क्रिट थी, ठीक है, तो संस्क्रिट से ही ये बने हैं, तो जैसे हम सब्द का अगर जो हम अलग-अलग करते हैं, जैसे हम देखते ह सब्सक्राइब निकल कर आज भी उसी रूप में प्रयोग किये जाते हैं उसी हम सब्सक्राइब सब्सक्राइब जो सीधे संस्कृत से आकर हिंदी में प्रचलित है अर्थात संस्कृत के समान है वे हमारे क्या है तत्सम है तो हो गया आपका तत्सम क्लियर आप एक्जैंपल देखते हैं तो अगर जो अभी भी नहीं समझ में आएगा तो मैं फिर से एक बार डेफिनेशन ब कुछे तो आप कहेंगे आग हो गया अभी हम करंट में क्या बोलते हैं आग बोलते हैं लेकिन पहले संस्कृत में क्या बोली जाती थी अगनी बोली जाती थी ठीक है तो अगनी आपका क्या हो गया तत्सम सब्द हो गया इसी तरह वायू आपका तत्सम सब्द हो गया माता अभी करेंट में दभौ किसान बोला जाता है अगनी हो गयए आपका नसीका बोल सकते हैं आप काड़ सकते हैं हस्त बोल सकते हैं ये आपके सीधे संस्क्रिस्ट से निकल का आज भी प्रयोग किये जाते हैं इनमें कोई भी प्रवर्तन नहीं हुए दिए जो भी प्रवश्च के करण हुए है और प्रवंस चीज प्रवर्तन हुए है आपको पहले चैप्टर भासा में मैंने बता दिया था ठीक है चलिए अब आते हैं नेक्स्ट तत्सम आपका हो गया अब आते हैं तो इसका सेम उल्टा मतलब जो सब संस्कृत के पहले संस्कृत में बोले जाते थे लेकिन वो धीरे धीरे आके आम बोलचाल की वासार में वो परिवर्तित होकर बदल गया है ठीक है उन्हें हम क्या कहते हैं तद्वा सब्त कहते हैं अब इसका तो मैंने वैसे ब देखें इसको हम अलग करें तो हमारा तत धन भाव अर्था संस्कृत से विक्रित होकर इसको हम कह सकते हैं संस्कृत से विक्रित होकर जो सब्द बने हैं उसे हम तद्वा सब्द कहते हैं ठीक है तो देखते हैं इसमें क्या होता है हिंदी में ऐसे नेक सब्द हैं जो निकल कल वो भासा बोली जाएगी तुरंत यह नहीं होता उसमें बहुत कम से कम लगवग सो साल 200 साल का समय लगता एक सब्सक्राइब को परिवर्ति थोने में ठीक है तो यह हुआ यह होता तो इस काड़ संस्क्रित से जो भी सब्द थी पुरानी संस्क्रित में बदल कर अब आज के नाख बोलते हैं, संगया को, संजा को, साज बोलते हैं, ठीकर तो इस प्रकार से यह हो गया आपका तदभाओं तो आप लिख लिजिए, कौपी मीलेगर्फलिक लिखर varit者 तो तो वो सबद वेसब्द या अईसे सब्द वेसब्द या एसे सब्द जो हिंदी भासा में आम जनमान से समान रूप में बहुब प्रश्रिदत हैं अर्थात इनकी उत्पत्ती तो संस्क्रिट से हुई है लेकिन हिंदी में आते आते इनका रूप बिगड़ गया या अप्रभनसित हो गया तो इस प्रकार से फिर से एक बार बूल सुन लीजे वे सब्ध या ऐसे सब्ध जो हिंदी भासा में आहम जन्मानस में सामान रूप से बहुँ प्रचलित है अर्थात इनकी उत्पत्ती तो संस्क्रिट से हुई है लेकिन हिंदी तक आते आते इनका रूप बिगड़ गया या अप्रभनसित हो गया तो कौन-कौन से एक्जेम्पल लिख लिजेगा जैसे किसान क्रिशक मेंने बता था क्रिशक का किसान हो गया किसान आजगनाक कान हात या आपके तत्सम सब्सद्ध को स्कर नोट बनाटे चलिए थीक है बाद में आप अच्छे से पढ़ेंगे तो आपके समझ में आए खतक है अगर किताब में नहीं समझ में आता है तो समझ में आज बनते हैं संकर सब्द अब देखेंगे हम संकर सब्द क्या होता है ठीक है संकर सब्द वे सब्द होते हैं जो दो भिन भिन स्रोतों से आगे एक सब्द बनते हैं जैसे हम बोलते हैं रेल गाड़ी तो हमारा रेल गाड़ी दो सब्द है रेल धन गाड़ी ठीक है अब रेइल की बात करें एक और फेत को हम देखेंगे चाया दार लिखाय तो चाया की बात करें तो यह हमारी संस्क्रेश्ट सब्दर है और दार की बात करें तो यह हमारी फार्सी सब्द है तो यह हमारा बनका चाया दार तो इसका अगर जो डेफिनेशन देखें तो क्या होगा दो भिन भिन सुरोतों से आए हुए सब्दों के मेल से बने नए सब्द को संकर सब्द कहते हैं तो एक्जेंपल में आप लिख सकते हैं रेल गाड़ी हो गया रेल आपका हंगरेजी सब्द है और गाड़ी के बाद के हिंदी सब्द हो गया अशाया आपका संस्क्रित ङर्दार फार्सी और शील बंद Sm Gamb अपका waffle ऑफार्सी पालगे है ओर भीडशास सब्द औरधी और इसकुथ है अच्छ शी समझेगा देशास सब्द और विदेशसद क्या होते हैं, ठीक है, तो देशसद की बात करें, तो देखिए, देशसद आम जन्मानस जैसे हम किसी भी देश में रहते हैं, फिर किसी भी प्रदेश में रहते हैं, कुछ सब्द ऐसे होते हैं, जो वहीं पर बन जाते हैं, अपने आप बन जाते हैं, अपने आए कहां से है ऐसा इसका भी पता ना हो तो ऐसे सब्द को देशज सब्द करें जैसे अपर थैला हो गया पेट हो गया लोटा हो गया तो यह आपके कौन से सब्द है ठीक है थैला पेट लोटा यह आपके कौन से सब्द देशज सब्द है ठीक है तो इनका पता नहीं चलता य है और भी बहुत सारे एक्जैम्पल हो गया ठेट पगड़ी ठीक है तो देशाज सब्द आपका हो गया तो देशाज सब्द एक बाद फिर से देख लिजे ऐसे सब जिनके उत्पत्ति का पता ही ना चले वे कहां से आया है तो ऐसे सब्द को देशाज सब्द कहते हैं अब आत आते इसले विदेश सब्सक्साद हैं है इसको मैं अब करनेंट में करा अथा है विदेशाज में अब हनी की तरह घंडी में प्रयोग किया जाते हैं वे विदेशाज सब्द आए हैं लेकिन पनだ ए crusty थे पहले हमारे इंडिया में आपको पता ही है तो वे कुछ सब्द प्रयोग करते थे जिनका हिंदी में आते हैं हम लोग आए तो हिंदी में ही उसका अंग्रेजी सब्द का हिंदी में ही प्रयोग करने लगे ऐसे सब्द को विदेशा सब्द करते हैं लिख लीजिए वे सब्द जो विदेश तरिक एंग्री जी सब्द है ट्रेन हो गया 35 साइकल यह हम आज यही सब्द बोलते हैं लेकिंग्री जी सब्द है हिंदी नहीं है पुलीस टैक्स वेट वोट पेंसन ठीक तो यह सब विदेसी है और भी देखे विदेशी सब्द कहां कहां से पूछ जाते हैं आपके आपके अ आपको वीडियो में करा दूंगा कौन कौन से सब्सक्राइब कल वाला वीडियो आपके लिए मोस्ट इंपोर्टन क्योंकि वहां से आपका एक कोशन प्रस्ट पूछा जाना ठीक है देखिए यहां से तत्सम तत्मों की बात कि रहे तो दो या तीन कोशन तत्सम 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 से एक कोशन आपका देशाज विदेशाज से बनेगा ठीक है और अब इधर से तो कोई गारंटीन यहां से कम ही कोशन पूछे जाते हैं लेकिन आपके यहां से कोई आप देखिए यहां से आप आगे आपके देख लेते हैं अर्थ क्य ही हो गया एक आर्थी मतलब एक सब्सक्राइब कर नहीं आगे मैं आपको बता दूँगा इसलिए इसको अभी जरूरत नहीं है लेकिन अभी आप ये जान लिजे सब्दों को चार प्रकार से वर्गी कृत किया किया है उत्पत्ति इत्यास के आदर पर जिसको मैंने बता दिया और रचना के आधार पर प्रयोग के आधार पर और तो अभी हम देखेंगे रचना के आधार पर सब्दों का वर्गी काड़ कितने प्रकार से किया है कौन-कौन से रूड़ सब्द योगिक सब्द और योगरूड सब्द ठीक है रूड़ सब्द योगिक सब्द सब्द वे क्या होते हैं अनुकारणात्मक सब्द आपके सारे आपके देशा जोते हैं देशा जोते हैं ठीक है एक्जाम में आता है इसलिए मैं बता रहा हूं अनुकारणात्मक सब्द क्या होता है चलिए देख लेते हैं क्या होता हूं अनुकारणात्मक सब्द एक ब्लेख लिख लीजे इसमें कुछ वे सब्ड जिससे एक जैसी धोनी समानदोनी रीपीट होती है अनुकर्णात्मक रैफ। और सारे अनुकल्डात्मक सब्द जो होते हैं वो क्या होते हैं वो देशा जोते हैं ये लिख沒 देखतें कौन को से सब जैसे रिपीटे होते हैं अपने एक जैसी धुरी ममम्म जोना ढग synergy जैसे अब अपका ऊपका हो गया हिन इनाना ठीक है हिन ही नाना यह आपका उगया उनकल्दात्मक तो लिख लिए एक्जेम्पल में चहाना कट सब्सक्राइबаки अब चलिए रचना के आधार पर देखते हैं तीन प्रकार के होते हैं रूड़ सब्द योगिक सब्द और योग रूड़ सब्द तो अच्छे से देखेंगे इसको यह भी जॉंप एक्जाम में आते हैं इसलिए ठीक है अब देखते हैं सबसे पहले हम बात करेंगे हां पर र हुआ होते हैं रूड़ जैसा कि सबसे है असपस्ट हो जाता है कि इनके अलग खंड नहीं किया सकते हैं वह रूड़ सब्द कर लाते हैं अब देखते हैं इनके जैसे एकजैमपल देखेंगे अभी आपके अगा करिकर से आपका है कोई किसी से कोई सब निकल के आ रहा है नहीं आ रहा है ठीक है तो यह क्या हो गया रूड हो गया आपका तो और भी जहां पर जासे देखने मेज देख लेते हैं मेज का भी कोई सार्थक नहीं हो सकता चावल हो गया और आपका पुस्तक हो गया तो इन सब के सार्थक नहीं हो स यह आपका रूहिंग नहीं है तो मतलब यह हो गया लिख लिए रूहर सब वह सब्द होते हैं जिनके साहर ठकर्णे नहीं होसकते क्या कहलते हैं रूहर सब्ड कहलाते हैं रूहर लेकिबिए तेम्हें की झ aprend Like कम्सा क्रिफ यह सब कोरद हैं रूड उपल होते हैं जैसे आप लिख सकते हैं घोडा दीम सब्सक्राइब को तो यह सब्यों सब्लता है फिया यह सब्लता है इसका एक्जाम पर लग जो हम देखेंगे तो विद्याल है विद्याल है हम देख रहे हैं तो विद्याल है कि जो हम अलग अलग करेंगे तो विद्या दान आल है तो हमारा सार्था खंड हो आना है अलग अलग मतलब निकार क्या रहा है तो यह हमारा क्या होगी योगिक सब जिनके सारता कंड के जा सकते हैं वे योग की सिप्ट कराते हैं विद्यालाय पुरिष्टकालाय राजमहल पूत्र राजपूत्र ठीक है आगे चलते हैं एक और टॉपिक बचा है अपका योगुरूड योगुरूड क्या है यह एकदम जैसे बाहु ब्रीज समास होता है अब भी पढ़ाया है नहीं है तो आगे पढ़ाऊंगा तो वह चीज वहा समझ में हो जागे लिए इसको भी देख लेते हैं अच्छी से योगुरूड के बारे में ठीक है यह वारे वह बहुते हैं जो दो या बेक Sबस्दों से मिलकर तो बनते हैं लेकिन कितनू अपना ज तो एलग करेंगी तो पीत धनावर कोसे करेंगे तो पीत धनावर कोरे की नहीं है तो 10 अल और इसलिक है यहीं प्रकार और म्नेंगे दस अनन मतलब होगह इसको 우리가 करेंगे 10 आनन, मतलब 10 है, जिसके आनन हो गया, 10 है जिसके आनन लिकिन यहाँ पे 10 आनन का मतलब क्या है रावण है, तो मतलब यहाँ पर क्या हो रहा है वे सब जो दुए दुशेदिक सब hadeंसे मिलकर बने हैं, किन्तु सामाने छोड़कर किसी विशेश वे क्या कहलते हैं योग्रूड सब कहलते हैं तो ध्यान रखेगा इसके और इसे अगे शामास के आ जाएंगे अपके सारे योग्रूड में आ जाएंगे तो इसको यहां बताने की जरुदत नहीं है लेगिन ये सब्ध आपका तत्सम तद्वा आपको यहां से कोच्चन आता है ठीक है और यह भी आगे आपको मिलेगा अलग अलग चैप्टर यह भी आपको मिलेगा ठीक है तो आसा करते हैं आपको वीडियो अच्छे से समझ में आ लगउ पहले अनर्त लेखे, हनरत का आपका ततसम होगया, अनर्त, अग्यान का अजान,阿शurū का आशू, तो देखे ये संस्क्रिट के सब्द है, है ये आपके संस्क्रिट से अप्रभंसीत होकर जो आम बोलचल की बासा में आज बोले जाते हैं अगनी की बात करें आज हो गया आग बोला जाता है अंगुष्ट का तर्भाव अंगुठा आलू का तर्भाव आलू उच्च का उच्छा ओस्ट का ओट कूप का कुवा करपूर का कपूर कंकन का हो गया कंगन कंदली का केला सारे important है एक्षी का आँक, उल्ू का उल्लू का पोट का कबूतर, पीबासा का प्यासा, राजपूत्र का राजपूत्र का राजपूते, लवं का लौंग, लोहा का लोहा, असमरण का सुमिरं, स्वाड़कार का सुनार स्वासूर का ससूर मास का महीना मात्राव पे भी ध्यान दीजिएगा ठीक है और सारे मोस्ट पर सारे आए हुए है घ्रीह का घर कोष्ट का कोठा, कथावत का कहाँ कुकूर का कुत्ता, गोटक का गोड़ा ग्रामीर का गवार मास का महीना, स्वासूर का ससूर स्वारकार का सुना तो आगे भी मैंने बदा दिया तो आसा आपको वीडियो पसंद आया होगा तो जल्दी से वीडियो को लाइक कर दीजे अच्छा लगे तो शेयर जरूर करेगा तो चलिए थैंक्स प्राजचिंग मिलते नेक्षड़ में जाहिन दोस्तों जावारत